कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। अगर कोई सेहत संबंधी समस्या है या फिर सवाल है मन में तो लिख भेजें कमेंट्स के माध्यम से। हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि क्यों सर्दियों में ज़रूरी है खजूर का सेवन। जी हाँ, नंबर वन, इसमें पाया जाने वाला पोटेशियम भोजन को अच्छी तरह से पचाने में मदद करता है और डायरिया जैसी समस्या होने पर खजूर का उपयोग करना एक बेहतर विकल्प के तौर पर देखा जा सकता है। यानी कि इसके लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है कि आपके पेट को ये ठीक रखता है, पाचन तंत्र को स्वस्थ रखता है, तो इसलिए खजूर का सेवन जरूर करना चाहिए। खास करके जो लोग बॉडी बनाना चाहते हैं वो सर्दियों में खजूर का सेवन स्टार्ट कर दें। गर्भवती महिलाओं में एनीमिया होने पर यह बहुत कारगर औषधि के रूप में कार्य करता है। इसमें कैल्शियम के साथ साथ आयरन भी भरपूर मात्रा में होता है, जो कि न केवल शरीर में हीमोग्लोबिन के स्तर को बढ़ाने में मदद करता है बल्कि शरीर को आवश्यक ऊर्जा भी प्रदान करता है, यानी कि एनर्जी मिलती है जिससे आप पूरे दिन बिना थके कार्य कर सकते हैं। तो सर्दियों के लिए ये बहुत अच्छा इसलिए भी होता है क्योंकि ये गर्म प्रकृति का होता है और आपको सर्दी जुकाम से बचा करके रखता है। Magnesium, copper, manganese, vitamin B five, vitamin B three और सेलेनियम से भरपूर होने के कारण यह हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाने में मदद करता है और आंतों में होने वाले संक्रमण से बचाता है। इसलिए भी बेहद ज़रूरी है कि खजूर का सेवन किया जाए। दिल और दिमाग दोनों के लिए ही खजूर काफ़ी लाभदायक होता है। इसमें मौजूद विटामिन्स, मिनरल्स और अन्य पोषक तत्व तंत्रिका तंत्र को स्वस्थ रखने के साथ ही दिमाग को सक्रिय रखने में मजबूत भूमिका निभाते हैं और दिल की बीमारियों के खतरे को कम कर देते हैं। आपकी बॉडी में अगर ब्लड की कमी है तो उसकी आपूर्ति कर देते हैं। इसलिए भी बेहद ज़रूरी है कि खजूर का सेवन किया जाए। और ख़ास करके सर्दियों के दिनों में जोड़ों में दर्द की संभावना बढ़ने लग जाती है और जब भी ऐसी समस्या हो तो प्रतिदिन कुछ मात्रा में खजूर का सेवन कीजिए, आपको लाभ होगा। इससे कैल्शियम की आपूर्ति हो जाएगी बॉडी में और हड्डियों को मजबूती मिलेगी, जिससे कि आपको दर्द की शिकायत कम होगी। इसीलिए जिनके जोड़ों में दर्द रहता है, हड्डियों में दर्द रहता है, उनको जरूर खजूर का सेवन करना चाहिए सर्दियों के मौसम में। सर्दियों में इसलिए क्योंकि इसको हजम करना भी ईजी होता है। कब्ज की समस्या होने पर खजूर काफ़ी फायदेमंद होगा आपके लिए। इसके लिए खजूर को रात भर आपको भिगो देना है पानी में और सुबह उठ करके खाना है। इसमें भरपूर मात्रा में Fiver और अन्य पोषक तत्व होते हैं जो कि कब्जियत से आपको निजात दिलाएंगे। तो इन बातों का ध्यान रख करके आप खजूर का लाभ जरूर उठाएं, खास करके सर्दियों के मौसम में। बार बार हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये गर्म प्रकृति का होता है। सर्दियों में खाते हैं तो आपके लिए इसको हजम करना इजी होता है और आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, आपके दाम्पत्य जीवन के लिए अच्छा होता है। खुशहाल दाम्पत्य जीवन इससे प्राप्त कर सकते हैं। ये आज की वीडियो रही। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे Ayurvedic upchar चैनल के माध्यम से। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर किया करें, क्योंकि आपका एक छोटा सा प्रयास लाइक शेयर एंड कमेंट करने का बहुत सारे लोगों को लाभान्वित कर सकता है। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें। विदा लेते हैं इस एपिसोड से। आप अपनी प्रतिक्रिया देना न भूलें। मिलेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।